बिस्मिल्ला इर्वर्मान रुरहीम असलाम अलेकम स्टूरेंट्स आज हम पढ़ने वाले हैं चप्टर नमबर ट्विंटी फॉर लेक्शन नमबर ट्विंटी टू और हमारा आज का टॉपिक है पॉपुलेशन, जील, पूल, अलेलिक और जीन फ्रिक्वेंसी पॉपुलेशन किसको बोलते हैं पॉपुलेशन की डेफिनेशन हम और लेड़ी पढ़ चुके हैं पॉपुलेशन हम क्याते हैं एंडवीज्वल अफ ते सेम स्पिशी लिविंग अट प्लेस इस नोन अज पॉपुलेशन यानि पॉपुलेशन में ऐसे ओर्गिनिजम्स आ जाते हैं जो एक सेम स्पिशी से बिलोंग करे होते हैं और एक सेम एरिया में रह रहे होते हैं तो ऐसे इंडवीज्वल ये जो ग्रुप ओफ इंडवीज्वल हैं ये क्या बना देते हैं एक population बना देते हैं ठीक है और ये जो individuals है species के ये आपस में interbreed करने की ability रखते हैं यैनि ये interbreed कर सकते हैं ये reproduction कर सकते हैं new individuals produce कर सकते हैं ठीक है जाहरिसी बात है कि एक ही species से belong कर रहे हैं वो तमाम individuals तो वो interbreed कर सकते हैं species के individual जो है वो हापस में interbreed कर सकते हैं और fertile offspring produce कर सकते हैं ठीक है अब population जो है उसकी एक geographical range होती है वो अर्थ के ऊपर एक खास area में population जो है वो उसकी एक खास area तक महदूद होती है ठीक है जिस तरह से हम पढ़ते हैं कि जो living organisms यानि कोई animal species जो पाकिस्तान में रह रही है तो उनकी geographical range क्या है उनकी geographical range जो है वो पाकिस्तान तक महदूद है इसी तरह से वो living organisms जो इंडिया में रह रही है उनकी geographical range क्या है उनकी geographical range जो है वो इंडिया तक महदूद है ठीक है तो इसी तरह से यह झो फॉपुलेशन है, इसकी भी एका रेंज होती है, इस रेंज से 바हिर पॉपुलेशन नहीं निकलती, ठीक है? ऐसे अम देखते हैं कि क्या पाकिस्तान में रहनेवाली एनिमल्स weन फ़ॉपुलेशन है, पाकिस्तान की फॉरेस्ट में क्योंकि वो उसकी geographical range है, इसी तरह से जो इंडिया की species है, लाइन की, उसकी geographical range जो है, वो इंडिया तक महदूध है, ठीक है, तो इसी तरह से ये जो population है, उसकी एक geographical range होती है, जिसके अंदर उसके individual जो है, वो evenly distributed नहीं है, बलके, रेंडमली डिस्टिब्यूटिड होते हैं, ठीक है, इवनली डिस्टिब्यूट होने का क्या मतलब होता है, कि उनका कोई एक खास सीक्विंस या खास तर्तीब नहीं होती, जिस तरह से, let's suppose, कि एक क्लास है, और उसके अंदर जो स्टूडेंट्स बैटे हुए हैं, हम देखते के साथ बैठते हैं, वो रेंडमली अपनी चेर्स को अरेंज नहीं करते हैं, लेकिन ये जो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन की जितने भी इंडवीज्वल होंगे, या जो डिफरंट पॉपुलेशन होंगी, वो उस जियोग्राफिकल रेंज के अंदर इवनली डिस्टि जा गई, हमने जियोग्राफिकल रेंज के बारे में पढ़ लिया, अब हम देखते हैं, आइसोलेटिड पॉपुलेशन, आइसोलेट का मतलब होता है, अलग होना, तो आइसोलेटिड पॉपुलेशन क्या है, कि एक स्पिशी की डिफरंट जो पॉपुलेशन है, उनका एक अलग होना, यानि जिसना हम लाइन स्पिशी की एक्जेम्पल देख रहे थे, तो जो लाइन स्पिशी जो है, वो पाकिस्तान में है, तो लाइन स्पिशी इंडिया में भी तो है ना, लेकिन क्या जो पाकिस्तान के अंदर जो लाइन की पॉपुलेशन है, और जो इंडिया की लाइन पॉपुलेशन है वो उस बोर्डर को क्रोस करके इंडिया की पॉपुलेशन में जाके इंटर ब्रीड नहीं करेगी ठीक है तो बेशक स्पिशी सेम है जो पाकिस्तान में भी वही लाइन स्पिशी है इंडिया में भी वही लाइन स्पिशी है लेकिन जो पाकिस्तान में लाइन स्पीशी की population है और जो इंडिया में लाइन स्पीशी की population है वो एक दूसरे से separated है यानि के isolated है ठीक है तो ऐसी populations जो एक दूसरे से separated होती है उनको हम बोलते है isolated populations और जो isolated populations है वो एक दूसरे के साथ interbreed नहीं कर सकती यानि अपना जो जनाटिक मटीरियल है उसको एक्सचेंज नहीं कर सकती इंटर ब्रीडिंग या रीपराक्शन के दुरान क्या होता है जैसे हम ने मियॉसिस में पड़ा था के दो इंडवीज्वल जहां वो अपने जीन्स को एक्सचेंज करते हैं ठीक है लेकिन जब इंटर ब्रीडिंग ह शुक्त हैं यह एक दूसरे से ना तो इंटरब्रीड कर सकती है ना ही अपने जीन्स को एक्सचेंज कर सकती है किसी भी इंडवीज्वल के पॉपुलेशन जो हैं वो सेंटर में सबसे ज्यादा कांसेंटरेटिड होते हैं यानि जो इंडवीज्वल होंगे किसी एक हमने कहा कि दो पॉपॉलेशन एक दूसरे से आइसोलेटिड है सेप्रेटिड है तो जो एक पॉपॉलेशन के इंडवीज्वल होंगे वह एक दूसरे से ज्यादा क्लोसली रिलेटिड होंगे तो जो एक पॉपॉलेशन के इंडवीज्वल होते हैं वह आपस में ज्यादा क्ल तो डिफेर्ट पॉपुलेशन जो एक दूसरे के साथ आइसोलेटिड हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरब्रीड नहीं कर सकती अपने जीन को एक्सचेंज नहीं कर सकती तो वो एक दूसरे के साथ इतनी ज्यादा क्लोजली रिलेटिड नहीं होती एस कंपेर टू जो एक ही प पूल के बारे में चीन पूल हम किसी एक पॉपूलेशन में total कितने gens प्रेजन रहने हैं कोड़ करता है हमारे बॉड़ी के जितने भी करेक्टरिस्टिक्स हैं उनको कोई ना कोई जीन जो है वो एन कोड़ कर रहा होता है जैसे हम आई कलर की एक्जेम्पल ले लेते हैं आई कलर जो है ब्लैक भी हो सकता है ब्लू हो सकता है ग्रीन हो सकता है ब्राउन हो सकता है डिफ तो क्या होगा किसी एक पॉपुलेशन में टोटल कितने इंडवीजवल हैं और उस हर इंडवीजवल में एक क्रेक्टरिस्टिक के लिए कौन सा जीन पाया जाता है तो ओवरोल हम क्या करेंगे एक पॉपुलेशन के सारे जीन को काउंट कर लेंगे जैसे हम एक क्लास ले लेते हैं क्लास के अंदर जितने भी स्टूडेंट्स हैं हम कहते हैं कि उसमें से 10 स्टूडेंट्स जो हैं उनका ब्लैक आई कलर है उनमें से 5 का ब्लू आई कलर है है तो इसी तरह एक population के जितने भी इंडवीजवल होंगे हम क्या करेंगे उनकी जो है वो जीन्स को काउंट कर लेंगे तो हम कहेंगे कि इस population में इस आई कलर के लिए इतने जीन्स प्रेजन्ट हैं तो वो उस population का जीन पूल होगा ठीक है अब हर जीन जो है उसकी दो एलेल्स ह होती है हमें पता है कि chromosome हो में होती है हमें हम cha हमोलोगास क्रोमसोम होती है हमारी बाड़ी में 23 हों मोलोगास क्रोमसोम के पेयर होते हैं कोई पे जीन हैं अब यह खिम एंब ऐस कि ए ऊपका होगा और दूसरा हिसा होमोलोगस क्रोमसोम जो पेर है उसके दूसरे क्रोमसोम के उपर प्रेजन्ट होगा तो यह जो जीन के दो हिस्से हैं और दोनों डिफरंट डिफरंट क्रोमसोम के उपर प्रेजन्ट हैं उनको हम बोलते हैं ऐलील्स तो एक जीन में टोटल दो ऐलील्स होती है एक जीन के दो counterpart होते हैं जो homologus chromosome के दोनो chromosome के उपर present होते है ठीक है तो हम क्या करते हैं कि एक gene pool में सिरफ genes को ही count नहीं करते बलके alleles को count करते हैं मतलब अगर एक population में 50 genes है आई color के लिए तो alleles total कितने होंगे 100 ठीक है क्योंकि हर gene की दो alleles होती है दो counterpart होती है ठीक है और locus हम बोलते है किसी chromosome के उपर उस alleles की position को ठीक है तो एक homologus pair में कितने locus होंगे या कितनी positions होंगी alleles की दो होंगी क्योंकि एक homologus pair में एक gene की दो alleles present होती है एक एक chromosome के उपर और दूसरा दूसरे chromosome के उपर ठीक है तो जो डिपलाइड species होंगी उन में तो दो दो locust present होंगे और जो हैपलाइड species होंगी उन में तो फिर एक ही locust होगा ना क्योंकि उनके अंदर तो homologus pairs नहीं होते हैं उनके पास single chromosome होता है तो हैपलाइड जो individuals होंगे उनके पास एक जीन की छिर्फ एक ही alli music होती है और जो डिपलाइड individuals होते हैं उनके पास एक जीन की दो और फ्रेसंट होती हैं ठीक है तो क्या होता है कि अगर हम तो सिर्फ पढ़ते हैं एपलाइड और डिपलाइड individuals के बारे में क्या आपने कभी triplied individuals के बारे में सुना है तो बहुत rare होता है लेकिन कुछ organisms ऐसे भी होते हैं जिनके पास chromosomes की 3-3 copies या फिर 3 से भी ज्यादा multiple copies present होती है तो उनके पास फिर gene के भी उतनी ही alleles होती है ठीक है humans की जिनके पास deplied genome है deplied chromosomes होते हैं chromosomal number होता है तो deplied individual में एक chromosome की दो ही alleles present होती है दो ही parts होती है ठीक है अगर तो ये जो alleles है ना एक chromosome एक gene की जो दो alleles है यानि जो एक homologous pair के एक chromosome के ओपर दूसरे chromosome के ओपर present है वो दो alleles same भी हो सकती है वो दोनों alleles different भी हो सकती है ठीक है अगर तो वो दोनों alleles same होंगी तो उसको हम बोलते है homozygous alleles और अगर वो दोनों alleles different होंगी तो उनको हम बोलेंगे heterozygous ठीक है तो कोई भी individual जो है उसके अंदर gene जो है उसकी दोनों अलील्स डिफरेंट भी हो सकती है यानि वो होमोजाइगस इंडवीजवल भी हो सकता है और उसकी दोनों अलील्स जो है वो डिफरेंट भी हो सकती है और वो हेटरोजाइगस इंडवीजवल भी हो सकता है यानि हम आई कलर की बात कर लेते हैं Eye Color की जो जो आई कलर को अंकोर्ड का रहा है उस जीन की दो Ellials प्रेजन्ट है न Pair के दोनों क्रोमनोसों के उपर घालील जो है तो धिफेर्ट भी होसकती है एकथ flॉ AYkolर को कोर्ड करे रही हो और दूसरी एलील जो है दोनों अलीज ब्लू आई कलर को कोड कर रही होंगी तो वो एक होमोजाइगस कंडीशन होगी ठीक है